है लुद दोस्तों नमस्ते स्वागित है आपका एक बार फिर मेरे चैनल में तो दोस्तो कैसे हो आप सब अच्छे होंगे तो दोस्तो आज की जो अपडेट है दिल्ली दर्दन एक्सप्रेस वे की जो यूपी बोर्डर है दिल्ली यूपी बोर्डर उससे आगे पावी तक मैं आपको देने वाला हूँ तो दोस्तो दिल्ली यूपी बोडर क्रॉस करते ही आप यहाँ पर देखेंगे स्टार्टिंग में यहाँ पर सब ग्रेड की लेवलिंग का काम चल रहा है और यह वाला दोस्तो सर्विस रोड बनके त्यार हो चुका है अभी राइट सैड में और भी सर्विस रोड का काम होना है यहाँ पर बाकि है तो दोस्तों यहाँ पर अब बोड़ देख रहे हैं यहां से अंदर अंदर subgrade की का काम complete हो चुका है तो दोस्तों अभी यहाँ पर देखिए इस जगह Navy्लिंग होना बाकि है मिट्टी की और यहां पर sidewall लगाना भी बाकी है तो यह जो पार्ट है वो एक्स्प्रिस वेका है तो यहां पर दोस्तो क्रेन के दुरू मिट्टी की लेवलिंग की जारी है और यह दोस्तो service road काफी पहले ही बनके त्यार हो चुकी थी तो दोस्तो यह है two way road अभी दोनों side ट्रैफिक इसी service road पर आता जाता है तो यहां तक देखें दोस्तो sidewall का काम हो चुका है और अभी और यहां पर sidewall का काम होना बाकी है तो अब मैं आपको दोस्तो इस पार्ट के अंदर से आपको दिखाता हूं यहां पर इस जगह तक यहां पर सब्सक्राइब की लेयर को बिचा दे गया है अच्छे से अभी इसके उपर ब्लैक टॉप का काम होना बाकी है तो यहां से आगे दोस्तों ब्लैक टॉप का काम भी हो चुका है तो इस जगह दोस्तों ब्लैक टॉप की लेयर का काम भी complete हो च left side वाला part यहां पर complete हो चुका है right side में भी labeling चल रही है मिटी की और sidewall का काम भी बाकी है और यहां पर अभी divider का काम भी दुस्तों होना बाकी है इस जगें यहां पर जाल बनाए गया है divider का काम भी स्टार्ट हो जाएगा बहुत जल्ब कि यहां पर दोस्तों काफी पहले ही ब्लैक टॉप का काम हो चुका है और इससे आगे दोस्तों लेफ्ट साइड में भी देखिए लेवलिंग की जा रही है सब्सक्राइब की काफी तेजी से दोस्तों काम चल रहा है यहां पर दिली तरदुन एक्सपरसुक है फेज वन के पैकेज 2 का सथा दोस्तों अभी तक आपने अगर मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो दोस्तों मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करना आपको बहुत सारी ऐसी लेटेस्ट अपडेट मिलती रहेंगी तो दोस्तों यह है अंडरपास तो अभी इसके ऑपर भी काम होना बाकी है यहाँ पर अभी डिवाइडर काम नहीं हुआ है और ना ही दोस्तों ब्लैक टॉप का और इससे आगे अगर देखेंगे दोस्तों दोनों साइड ब्लैक टॉप का का काम कंप्लीट हो चुका है और बीच में डिवाइडर को भी बना दिया गया है तो यहां तक दोस्तों दोनों साइड डिवाइडर का ब्लैक टोप का काम कंप्लीट हो चुका है और इससे आगे अभी यहां पर राइट साइड में लेवलिंग का काम बचा है और यहाा तक दूस्तों यह देखे बलैक टौप का काम डन हो चुका है तो और इस से आगे दूस्तों यहां पर तो दूस्तु लैट सईड में इस जगें साइड वोल का काम कंप्रीट हो चुका है अब यहां पर यह साइड पैनल फिक्स किये जाएंगे तो देखिए आगे तक दोस्तों यहां पर सब ग्रेड का काम हो चुका है और यह राइट साइड में साइड पैनल रखे हुए है तो इसके बाद दोस्तों यहां पर साइड पैन चोड़ा करने काम होना बाकी है और राइट साइड में यहाँ पर सर्विस रोड को भी बनाया जाएगा और लेफ्ट साइड में दोस्तों आप देखेंगे काफी दूर तक यहाँ पर सब ग्रेट का काम कंप्लेट हो चुका है तो दोस्तों अब हम बढ़ते हैं सवापूर की तरफ तो यह है दोस्तों सवापूर और यहाँ पर बनाया जा रहा है वीकल अंडर पास तो दोस्तों हाफ वीकल अंडर पास बनके त्यार हो चुका है तो उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आप देखेंगे तो इस जगह वीकल अंडर पास की वोल का काम यहाँ पर चल रहा ह क्या विए और देखें काफी ऊपर तक यहां पर सरीया का जाल बना दिया गया है कि पुम्हीं कर दो दोस्तो यह वाला पार्ट भी जल्दी तयार हो जाएगा वीकल अंडर पास का तो यहां से आगे चलते हैं दोस्तों यहां से स्टार्टिंग हो जाती है तॉल रोड की और इस से आगे कर यहां काम चल रहा है कि कुल दॉस्तों यहां नीचे देखिए अभी यहसे रोड को छोड़ा करने का काम चल रहा है कि यह देखिए काफी लेवलिंग यहां पर हो चुकी है और काफी उपड़ तक दोस्तों मिट्टी के लेवलिंग का काम कंप्लेट हो चुका है तो दूस्तो यहां पर बनाए जारे है टॉल रोड के गेट तो काफी सारा काम यहां पर हो चुका है तो दूस्तो इस तो डॉर्ट के साथ साथ यहां पर बनाए जारी आगे मैं आपको दिखाता हूँ काफी सारा काम उस रोड का भी हो चुका है और ये देखिये कि काफी सारे बॉक्सिस यहां पर बन चुके हैं तो यहां से स्टार्टिंग हो जाती है दोस्तों कॉंक्रिट रोड की यहां तक यह रोड का काम कंपलिट हो चुका है तो देखिए तो अभी यहां पर बच्चे साइक्लिंग कर रहे हैं यह वाला पार्ट रोड का कंप्लीट हो चुका है और दोस्तों राइट सैड में यहां पर काफी पहले ही ब्लैक टोप का काम हो चुका था इस वाले रोड़ पर हाँ और दौण सुद्क में तो काफी पहले ही यह कॉंक्री रोड का काम हो चुका तौब राइट सैड मेंजें कीATE रोड का काम कंप्लीट हो चुका कर आब लेफ देखिए दूस्तों यहां पर कि सर्वीस रोड जुह चल रहा है और यह देखिए अब भी हम konkाई रोट पर ही चल रहे हैं यह देखें दोस्तों पूरा पार्ट कंप्लीट हो चुका है यहां पर कॉंक्रिट रोड का तो काफी चोड़ा यहां पर रोड बना दिया गया है दोस्तों यह है टॉल रोड तो दोस्तों काफी लंबे पैच में यहां पर इस वाले रोड का काम हो चुका है और लेफ्ट सेड में अगर आप देखेंगे तो यहां पर सर्विर्स रोड का काम चल रहा है और काफी ऊपर तक दोस्तों मिट्टी की लेबलिंग का काम कंप्लीट हो चुका है तो देखे दोस्तों काफी तेजी से यहाँ पर काम चल रहा है और दोस्तों इस वाले रोड पर अभी काम होना बाकी है और राइट वाले साइड में दोस्तों काम चल रहा है रोड को चोड़ा करने का कुझे ठोके मरने समय पर दोस्तों यहां से पावी तक इस वाले पेच का काम भी कम्प्रिट हो चुका है जिसपे डिवाडर बना धी गये हैं दोनों साइड के ब्लैक टोब का कम्प्रिट हो चुका है साइड पेलन लगा दी गए हैं तो यह एक्सपरेस्वे का काम यहां पर काफी अच्छा हो चुका है काफी complete काम हो चुका है तो दोस्तों left side की service road भी यहां पर start है right side की service road का काम भी काफी सारा यहां पर हो चुका है और यह है दोस्तों आगे वी कलेंडर पास तो दोस्तो अभी बीच में यही पार्ट अभी बचा है जिसके उपर ब्लैक टोप का काम अभी नहीं हुआ है तो यहां से आगे भी आपको देखेंगे तो काफी सारा काम यहां पर कंप्लिट हो चुका है तो यही है दोस्तो दिल्ली धरदुन एक्सप्रस वे तो देखें दोस्तो यहां पर यहां तक बीच वारा डिबाडर का काम कंप्लिट हो चुका है तो काफी लंबे पैच में दोस्तो इस वाले पार्ट का काम अल्मोस्ट डन हो चुका है आगे दोस्तो पावी से प्लर्स के उपर आ जाता है दिल्ली दर्दुन एक्सप्रस वे भजुरी खास से लेकर पावी तक ग्राउंड फिल्ट पे रहने वाला है और ग्राउंड फिल्ट पे दोस्तो काफी सारा काम हो चुका है डीडी एका अब देखा दोस्तो आपने कितने लंबे पैच में यहां पर दोनों साइट काम हो चुका है दिल्ली दर्दुन एक्सप्रस सुवे का जो कंप्रेट हो चुका है अब दोस्तो यहां से आगे मैं आपको दिखाता हूं इससे आगे थोड़ा सा पैच अभी बचा हुआ है जहां पर अभी मिट्टी की लेवलिंग की हुई है और दोस्तों यहां से पावी ज्यादा दूर नहीं है यह पावी ही है तो यह देखे दोस्तों यहां पर इससे आगे थोड़ा सा काम बाकी है और बस थोड़ा ही आगे दोस्तों वहां पर प्लर के उपर स्टार्ट हो जाएगा तो इसके बाद दोस्तों यहां पर प्लर कैपिंग के उपर जाएगा दिली दर्द एक्सप्रेस वे इस्टन फैरी फैरल तक तो दोस्तों यहां से आगे आगे अभी डेने सिस्टम का काम अभी चल रहा है और यह वाली सर्विस रोड दोस्तों बनके त्यार है काफी पहले ही तो यहां तक दोस्तों डेने सिस्टम का काम भी हो चुका है तो दोस्तों वहां से स्टार्टिंग हो जाती है प्लर के उपर डिडिए की तो यहां तक दोस्तों लेवलिंग हो चुकी है तो होप दोस्तों आपको आज की वीडियो अच्छी लगी होगी तो दोस्तों वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक करना चैनल को सब्सक्राइब करना सेर करना दोस्तों वीडियो को मिलते हैं दोस्तों बहुत जल